36 गड़ प्रदेश के 36 गड़िया ओलम्पिक 17 जुलाई को प्रारंब हुआ था जो अब जोन इस तरिये खेलों तक जा पहुचा है इस इस तर पर जीतने वाली टीम और प्रतिभागी आगे निगम इस तरिये खेलों में प्रतिने दिद्व करेंगे 36 गड़ के मुक्यमंतरी भुपेश भखेल के द्वारा 36 गड़ी पारंपरी खेलों को बढ़ावा देने के उद्देशे से 36 गड़िया ओलम्पिक की शुरुआत की गई थी जिसके दूती वर्ष में 17 जुलाई से इस ओलम्पिक की शुरुआत की गई थी और अब यहां प्रतियोगिता खेली गई जिसमें जामूल पालिका परिशयत की तरफ से आई टीम को भिलाई शहर के कुरुद गाउं की टीम ने शिकस्त दी और जीत हासिल की दोनों ही टीमों ने अपना-पना सरोस्रेश प्रदर्शन किया बस कुछ अंकों के अंतराल से ही जामूल की टी इस तरह पर जीत हासिल करने की मन्शाज़ताई मैं धन्यावाद कहना चाहते हूं इसके क्यारण हम लोगों यहां 36 गौड उंपिंग में खेलने में बाहर जाने को भी मिलता है अच्छे से खेलने के लिए भी तो हम लोग खेर रहे हैं इसकुल की तरफ से तो अभी नार्मल स्टार्ट किये हैं सब बढ़ चड़ कर भाग ले रहे हैं इस खेल में हम लोग तो पहले से ही इसकुल तरफ से जाते थे खेल कुद में तो हम लोगों को मन्शा से आते थे ट्रेनिंग करने के लिए एक दो साल इसकुल में थे आई तब फिर उसके बाद हम लोगों को पता चल गया कि कैसे खेलना है क्या करना है उसके बाद हम लोग अपना अच्छा है चत्तिस गड़िया ओलंपिक में निगम ति तरफ से साहयक नोड़ा लधिकारी आजिए शुकला ने निगम घिला चेत्र में चल रहे पाँच जोन की टीम आई है साथ में जामुल की टीम आई है अभी नगर निगम भिलाई और जाव्झल का मिल करके मैं६्स के पाद स्भी करते रुक सुझाए लिए वाले उसका भी तइसके बाद जल्ट आने वाली है और मैं आपके चैनल के मादम से बताना चाहा रहा था कि बहुत ही उत्सा के साथ बच्चे लोग खेल रहे हैं तो जो सव उर्जा के साथ पोको खेल तो बिलुपत होते जा रहा है वो खोल जीवित हो गया च्छतिसगड़िया उल्लम्पिक के मादम से बहुत ही स संतो शर्मा की रिपोर्ट